घ्लो फ्रेंड्स जिसका सब़ी को इंतीजार था कि एकनोगे बीड के फूर्म कॉप Ahen गे अगे है झनो के लगे इनाउंस कर दिया इसकी डेट पी अनूंस कर दिया है उसकी लाज्ट डेट पी अनूंस कर दिया है तो आप सब़ी को क्या करना है अपना form के जल्दी से जब दी apply करना क्योंकि last date बहुत कम दी है और आपको जो है जिसको भी इगनु के बीर के form का इंतिजार था वो जल्दी से जल्दी जो मैं नीचे लिंक दूंगा उस पर अपना form भार के जल्दी से उसको फिलाफ कर देना और इसकी फीस भी बहुत कम है और यह बहुत ही अच्छा मौका है जिसको भी इड करना है बहुत कम पैसे में भी इड हो रही है इगनु की और गोर्मेंटिड है ऑथेंटिकेटिड है अच्छी भी इड है टीचर्स बनने के लिए अच्छा मौका है जिन्होंने ग्रिजविशन किया अपना वो इसको apply कर स बहुत ही कम फीस के अंदर इतना अच्छा मौका आपको मिला है बहुत अच्छा exposure मिला है तो इसका फायदा उठाना है और इसमें मैं पूरी नौलीज आपको दूँगा अगर आप चैनल के ऊपर नहीं है और आप admission लेना चाहते है बीड में फिर बीड की classes के बारे में पू इगनु की जो जो बीड है वो दो साल की है वो हिंदी और इंगली दोनों मीडियम में होती है और जब इन फॉर्म भरे जा रहे हैं तो उसके लिए आपको कहिए मिनिमम फिफ्टी परसेंट आपको मार्स होनी चाहिए बीड की ग्रेजुएशन के अंदर ठीक है तो इसके ल और तो उनी को एडमिशन दिया जाता है सबसे पहली बात तो इगनु में आप दारेक्ट एडमिशन नहीं ले सकते बीड के अंदर उससे पहले आपको क्या करना पड़ेगा इंट्रेंस फोर्म भरना पड़ेगा तो आप हम इंट्रेंस फोर्म के लाइडेट बहुत नजद पी ठीक है तो यह आपको जो एग्जाम है वो नेशनल टेस्टिंग एजनसी एंटी ए कंड़क्ट करेगी वो ओनलाइन होता है कंप्यूटर के उपर तो उसको आपको अटेंड करना है आपको जो एग्जाम का पैटर्न है वो दोनों लेंग्वेज में आएगा हिंदे और और यह जो डूरेशन है इसकी वो दो घंटे की होगी और सो क्वेश्चन उसमें आपको मिलेंगे दोनों पार्ट मिलागे पार्टे और पार्ट पी और जल्दी फिर इसका एक महीने बाद आपका रिजल्ट अनॉंस कर दिया जाएगा तो आपको इसमें क्या है कर लेना है इसके लिए क्रिटरिया यह है कि आपके ग्रेजुएशन में 50% मार्क होने चाहिए या फिर आपके पास मास्टर डिग्री होने चाहिए कोई ठीक है और जो बैचुलर और टेक्नोलोजी है बीटेक वगेरा किये हुए है साइंस या मैथमेटिक्स में कम से कम उनके पास 55% मा कर सकते हैं और इन ट्रेंट इन सर्विस टीचर होना चाहिए जो इसमें अगर वो टीचर नहीं है तो उसने कोई अंटीची नैशनल काॉंसील ओफ टीचर एजुटीशन से कोई ऐसा कोर्स किया हो छोटा जो भी है जो फेस्टो फेस रेगुलर कोर्स इसको बोलते है वो किया हो तो तो फॉटीपरसेंट नहीं होंगे तो रिजर्व क्रेडिग्री में अगर वो है तो पाच परसेंट कम मा मार्स अगर 50% दिया है तो 45 परसेंट भी अगर रिजर्व क्राटिगरी के अंदर उसके ग्रेजुएशन में मार्क्स है तो वह एड्मिशन ले सकता है और जो कस्मीरी जो है माइग्रेंट्स हैं वार्विडोज हैं उन सब को भी जो है एजपर युनिवर्सिटी रूल वह दिया हुआ है और जो मास्टर डिग्री है वह फर्स्ट क्रास होनी चाहिए किसी के लिए तो इंट्रेस्ट टेस्ट के अप्लिकेशन अभी शुरू हो गई है तो यह की वैब सा कार्ड या क्रेडिट कार्ड के थ्रूप पे कर देनी है और फिर आपके पास एक कंफर्मेशन मैसीज आ जाएगा उसको डाउनलोड करके उसको संभाल के अपने पास रखना है क्योंकि फिर जो है जब आपके एक्जाम के लिए अड्मिट कार्ड आएगा फिर वे सब चीज जो है उसके लगके आएगे जब उसके बाद आपको अपना टैस्ट देना है तो इस तरीके से और मैं आपको श्क्रीन के उपर लेके चलूँगा आपको बताऊंगा कि आपके जो पार्ट ए में कौन से कोश्चन आते हैं पार्ट बी में कौन से कोश्चन आते हैं तो चलो म learning and in this school के उपर आता है तो पार्ट A normal है सभी के लिए उसके जो पार्ट B है कोई subject लेना है कोई एक science ले लो mathematics ले लो social science ले लो English ले लो हिंदी उसके उपर आपके exam आएंगे तो total so question हो जाएंगे ठीक है जो यह curriculum है वो नोवी दसवी जो NCRT CBC है उसके वेस्पर आपका सहेगा ठीक है तो जो अगर आप पूछेंगे कि कितने नंबर के question आएंगे जो जनल इंग्लिस comprehension है उसमेंशे 10 नंबर के आएंगे 10 question आएंगे ठीक है logical and reasoning में से 20 आएंगे education and general awareness में से 25 आएंगे teaching and learning and the school में से 25 आएंगे और उसके बाद 20 नंबर जो आप सब्जेक्ट लोगे science, mathematics, social science, English, English या हिंदी तो उसमें से 20 आएंगे तो total मिला के 100 नंबर का question ये हो जाएंगे तो इस तरीके से 100 नंबर के question है तो 100 में से आपको merit में आना है और ये जो जितने भी center है उनके उपर जो है limited seat है तो उसको आपको qualify करना है चलो मैं जो इगनू ने notification दिया है जो exam का कब है और कैसे कैसे क्या कैचिए वो मैं आपको ए पहले ये इगनू का बीएड का बार में दिया है तो मैं इसमें सीरी दा नीचे लेके चलता हूं तो ये जो teachers की competencies है qualification बढ़ाने के लिए program दिया हुआ है ये maximum minimum 2 साल का और maximum इसको 5 साल तक कर सकते हो इसके बाद अगर 5 साल में आप complete नहीं कर पाते है इस course को तो फिर further आपकी जो है कोई re-admission वगेरा का process नहीं है पहले क्या था दुबारा admission लेके हम उसको आगे continuous की duration बढ़ जाता था तो अपना उसको करते रहते थे लेकिन अगर आप उसको maximum duration के अंदर complete नहीं कर सकते है तो आपका ये खतम हो जाएगा पूरा course ठीक है अभी ये ऐसा नियम अभी से लागो किया कुछ दिन पहले से ठीक है तो और इसको आप Hindi और English दोना मीडियम में कर सकते हैं 50% marks आपको चाहिए मैंने बताए दिया है और यह यह तो इन-service teachers हो या जिसने NCT से face-to-face कोई program किया हो इन-service teachers का मतलब यह है कोई teachers जहां पे आप पढ़ा रहे हो या कोई आप private school है कोई certificate लगा के जो है जैसे कुछ private school में कुछ teachers पढ़ाते रहते हैं आप समय गया होंगे तो उसमें आपको लगा देना है जब admission लोगे कि हाँ हमने दो साल तक यहां पर पढ़ाया है तो यह हो गया तो यह हो गया उसके बाद कस्मरी माइग्रेंस वगेर का मैंने बताया दि है तो फिर उसको नहीं माना जाएगा उसको पहले से होना चाहिए तो इन-service teacher के बारे में मैंने बता दिया है face-to-face mode मतलब regular में जिसने कोई छोटा-mोटा course किया हो डारेक्ट उसके लिए जरूरी नहीं कि उसमें रहे पढ़ा रहे हों ऐसा करके कोई 6 महीं ने गया कुछ ऐ admission कैसे होगा सबसे पहले आपको interest test देना है और online form वनना है ठीक है और आपका जो interest test होगा वह 11 April को होगा सेम उसी दिन MBA का भी interest test है तो यह fully computerized होगा और इसको आपको अटेंड करना है ठीक है और इसके बाद rank जिसकी ज्यादा अची rank होगी जितने student लेने होंगे उनी को first उपर वालों को ले दिया जाएगा बाकी को छोड़ दिया जाएगा आपकी जो fees है वो दोनों साल की 55,000 काफी दूसरी university के मुकाबली काफी कम है इसी में आपको books books सबकुछ मितेगा सिर्फ आपको उसके बाद exam देना है और 10-15 दिन की इसमें कुछ online classes वो कुछ practical वगेरा होता हो देना है बाकी को और कुछ इसमें कोई इतना खाफ नहीं है तो आप इसको कर सकते हैं और मैं बता दो कि हम जो है जस्टीड एगनुक में जैसे admission हो जाएगा बीएड में जो important question आने वाले हैं उनके वगर भी कुछ वीडियो ज बनाने वाले हैं अगर आप बीएड करना चाहते हैं तो पहले ही इस चैनल को subscribe कर लो और आप शूचर में आपको भी बीएड इगनु बीएड से कर दिया है तो यह तो था कि आपको किस तरीके से जो है इगनु के बारे में और यह था आपका जो मैं आपको बता देना चाहते हैं इगनु की website का में डाल दूंगा तो यह जो है आपका जो बिंद्रा गांदी ओपन उनिवर्सिटी एंटी की website है यहां पर आपको जाके इस से यह लग यह एक मार्च यह website खुल जाएगी आज इसमें कुछ problem आ रहा है तो आप अपना registration कर दो और 10 मार्च इसकी last date है तो प्लीज इस टाइम के अंदर में आपको क्या है इसको अपने phone को fill up कर देना है यह link में description में डाल दूंगा और यह देखो मैं आपको दिखा देत नहुं आपका क्या क्या प्रोग्राम उसमें आएगा जर्नल इंग्रिश कंपर हैंसर में से 10 नंबर का question आएगा लोजिकल अनलाइटिक डिजिनिंग में से 20 नंबर का question आएगा और यह 25 नंबर का question यह आप यह आएगे आपका एग्जाम जो है पिछला एक्जाम किस तरीके से आया है तो आपको उसको भी है थोड़ा सा अनलाइज कर लेना है और उसी हिसाब से अपनी तैयारी करनी है और आपको किस तरीके से आगे तैयारी करनी है अभी एक महीना आपके पास रहेगा एक सब्सक्राइब कर ले और अगर को दिक्कत आती है करना है तो इस तरीके से आपको क्या है दिहान लखना है अपना नाम और सब कुछ डेट अब बर्त वगेरा सब ठीक करनी है बहुत सारे बच्चे घलत बार देते हैं डाटा और फिर उसको चेंज कराने गुमते रहते हैं ऐसा नहीं करना है अच्छीज को अच्छे चेक बे बैस बेसम सबस्क्राइब राइन कैसे आपको करना है कितना वह बता धिया हो और एक थैस्ट में ने प्रिछला test लिया है उसमें कौण कोउनिसे क्वेस्चिन आये है वह आज हो भी में मैं बता और दूंगा तो फ् unions mr स फब्ललक को सब्सकार कर लिए बैस वर्ट ब्लक फो